तो हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे यहाँ Central Bank of India का रुपए debit card की, यानी कि ये जो rupay_card है इसकी कीमत कितनी है, yearly fees कितना है और ये कब कैसे मिलता है, क्या प्रोसीजर होता है एटीएम कार्ड अप्लाई करने का। देखिए पहले जो है ये कवर्ड मिलता था, अब जो है इसे बंद कर दिया गया है एक सितंबर 2022 के बाद। इसका जो है मैंने अनबॉक्सिंग कुछ दिन पहले ही किया था। ये जो है मेरा अगस्त में एक एटीएम कार्ड इशू हुआ था, वो भी एक मंथ के अंदर, यानी कि एक मंथ पंद्रह दिन करीबन समय लग गया था इस एटीएम कार्ड को मिलने में। इसका जो प्रोसीजर क्या है, सबसे पहले देखिए आपको अकाउंट में अगर बैलेंस मेंटेन करते हैं, उसके बाद अकाउंट में ट्रांजेक्शन हिस्ट्री आपका बेटर रहता है, तब आपको जो है अकाउंट से जो मतलब आपका होम ब्रांच रहता है वहाँ से आपको प्रोसीजर करने का जो ऑप्शन मिलता है, यानी कि एटीएम कार्ड का जो ऑफलाइन फॉर्म होता है, उसके बाद आपका फॉर्म का वेरीफाई होता है कि आपके अकाउंट में ट्रांजेक्शन है कि नहीं। सबसे पहली बात, अगर आप लोग अकाउंट में बैलेंस मेंटेन नहीं करते और ट्रांजेक्शन नहीं करते हैं, यानी कि आपके अकाउंट में ना पैसा आया ना गया, आप ऑटोमेटिकली ऐसे ही जाके फॉर्म फिलअप करके एटीएम कार्ड अप्लाई कर दिए या ऑनलाइन मोबाइल बैंकिंग से कर दिए, ये जो है सही नहीं है। अगर आपका अकाउंट में ट्रांजेक्शन हिस्ट्री नहीं रहेगा तो आपको प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। वहीं अगर आपके अकाउंट में ट्रांजेक्शन हिस्ट्री रहता है तब जो है आपका एटीएम कार्ड प्रोवाइड होने में काफ़ी अच्छा मतलब जो सुविधा होती है, क्योंकि वो जो है देखिए एक्चुअली एटीएम कार्ड जो इशू होता है वो अगर ब्रांच से आपको मिलता है, ब्रांच से मिलने का रीज़न क्या है, देखिए एक सबसे पहले अगर आपको ब्रांच से प्रोवाइड नहीं होता उसका रीज़न क्या है कि आप जो है अपना अकाउंट में बैलेंस मेंटेन नहीं करते हैं और ट्रांजैक्शन नहीं करते हैं। अगर आप अपने अकाउंट को रनिंग रखेंगे ऑटोमेटिकली तब आपको जो है अकाउंट में अप्रूव किया जाएगा। ब्रांच मैनेजर ही आपके अकाउंट को, सॉरी ब्रांच का जो स्टाफ होते हैं वही आपको अप्रूव कर देते हैं एटीएम कार्ड के लिए। उसके बाद जो है उनके काउंटर में या ब्रांच में जो है एटीएम कार्ड अवेलेबल होता है। ये रुपे debit card ही सिर्फ अवेलेबल होता है। अगर आप अदर्स कार्ड की बात करें तो वो जो है मुंबई के हेड ब्रांच से इशू होकर आपके घर के पते पर केवाईसी एड्रेस होता है वो एड्रेस पे आ जाता है। पहले जो है आप किसी भी एड्रेस पे मंगवा सकते थे, लेकिन इसे जो है नवंबर में ऐप को अपडेट किया गया है। सेंट्रल मोबाइल के ऐप को आपको भी मैसेज मिल गया होगा कि हमारा जो है ऐप अपडेट हुआ है सेंट्रल बैंक की तरफ से, इस तरह का मैसेज आपको मिला होगा। तो उसके बाद जो है ऐप को अपडेट किया गया है। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप देख लीजिएगा। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस भी काफ़ी आसान है। इसका सबसे पहले हम फीस की बात करते हैं तो फीस में इसका तीन सौ रुपया जो है इसका चार्ज, यानी कि थ्री हंड्रेड रुपीज़ इसका एटीएम कार्ड का चार्ज है फर्स्ट टाइम लेने का। वहीं जो है पहले अगर जीरो बैलेंस में अकाउंट में नहीं मिल रहा था, मतलब चार्ज नहीं लिया जाता था, फर्स्ट टाइम जो है फ्री में प्रोवाइड किया जाता है। लेकिन अब Central Bank of India एक सितंबर 2022 से इसमें 18% का जीएसटी भी लगा चुके हैं, यानी कि तीन सौ रुपया प्लस उसमें चौवन रुपया और जो है सर्विस चार्ज जोड़ के, यानी कि टोटल तीन सौ चौवन से, यानी कि कम से कम तीन सौ चौवन से पचपन रुपये के बीच काटा जाता है इस एटीएम कार्ड का चार्ज, यानी कि इशू फीस जो इसे बोलते हैं। यानी कि आप जब फर्स्ट टाइम इसे इशू करवाते हैं एटीएम कार्ड का, बैंक से करवाइए या ऑनलाइन थ्रू करवाइए, किसी ऑनलाइन थ्रू से जो है काफ़ी रिस्क है, क्योंकि दो तीन बार भी पैसा कट जाता है ऑनलाइन के थ्रू। यानी कि आप जो है दो तीन बार ऑनलाइन में अप्लाई कर देते हैं, लेकिन वो एक बार ही अप्लाई करने से आपका एटीएम कार्ड इशू हो जाता है। मान लीजिए किसी कारणवश आपको मैसेज नहीं आया, मैसेज क्यों नहीं आता है, क्योंकि जो है आपके फ़ोन पे एक वैलिड रिचार्ज प्लान नहीं होता है। अगर रिचार्ज प्लान होता है तो बैंक का सर्वर डाउन होता है, तो ऐसे में आप लोग सोचते हैं कि हमारा एटीएम कार्ड अप्लाई नहीं हुआ है, हमें ना मैसेज मिला ना कुछ। ऐसे में क्या करते हैं, दो तीन लोग, मतलब कोई कोई लोग जो है उसे री अप्लाई कर देते हैं। इसलिए री अप्लाई नहीं करना है, आपको एक ही बार करना है।
आपका मैसेज जो है वो सर्वर प्रॉब्लम कि बैंक का सर्वर डाउन हो या आपका फ़ोन पे रिचार्ज वैलिड ना हो या आपका जो है मैसेज नहीं मिला, मतलब किसी भी रीज़न से होता है कि मैसेज नहीं मिलता, लेकिन आप लोग दोबारा अप्लाई मत कीजिएगा। लेकिन बेस्ट तरीका जो है आपको ऑफलाइन तरीका। और वहीं इसकी yearly fees की बात करें तो करीबन दो सौ रुपया चार्ज लगता है, क्योंकि जो है जीएसटी एट सितंबर दो हज़ार बाईस से जो है जीएसटी भी लगा चुके हैं, एटीन परसेंट का जीएसटी अब बैंक वाले जो है atm card पे भी चार्ज वसूल कर रहे हैं। यानी कि टोटल इस atm card को अगर आप लेते हैं तो एक साल में करीबन दो सौ से तीन सौ रुपये जो है आपका चार्ज में जाएगा। उसके बाद आप इस कार्ड के यूपीआई किसी भी एप्लीकेशन में, फ़ोन पे, गूगल पे या अदर्स एप्लीकेशन में यूज़ कर सकते हैं। I hope कि आपकी छोटी सी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों का शेयर कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा। कोई भी सवाल हो कमेंट में कीजिएगा। मिलते हैं आप किसी अगले इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।